So let us start the lecture, है ना। चैट uh, मुझे चैट दिखाई देगा, आप चिंता मत करिए, है ना। यहाँ से दिखता है मुझे चैट, थोड़ा सा दिखा, मुझे पास आना पड़ता है, दिखाई देगा, है ना, ठीक है। और वैसे तो अभी मैं बंद रखता हूँ, अभी मैं बंद कर रहा हूँ दस एक मिनट के लिए, जैसे मैं फ्लो में आऊँगा उसके बाद मैं ओपन कर दूंगा। सो, पिछले क्लास में हम लोगों ने एसिड बेस थ्योरी के बारे में पढ़ लिया था, है ना। ओके, एसिड बेस थ्योरी में एक छोटा सा बात आप लोग और समझ लीजिए, और आ, वो है आपका एक definition, that definition called Lux flood definition of acid base, है ना। एक ये डेफिनेशन भी होती है, पढ़ा है आप लोगों ने लक्स फ्लड डेफिनेशन पढ़ी है? एसिड बेस का लक्स फ्लड डेफिनेशन कहीं सुना था? किसने पढ़ा है Lux flood definition of acid base? नहीं पढ़ा है, देखो, है ना। आ, ये बेसिकली नॉन एक्वस मीडियम में लगती है, स्पेशली आपका जो मेटलर्जी चैप्टर है ना वहाँ लगता है नॉन एक्वस मीडियम में, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत यूज होती है। नॉन एक्वस मीडियम में जो है ना ये यूज होती है। इसमें कहा जाता है कि जो ऑक्साइड आयन के रिस्पेक्ट में होती है, ऑक्साइड आयन जो होगा, ऑक्साइड आयन जो डोनर होगा, ठीक है ना, ऑक्साइड आयन डोनर और ऑक्साइड आयन एक्सेप्टर दो के रिस्पेक्ट में चलता है। ऑक्साइड आयन एक्सेप्टर तो एसिड होते हैं और डोनर जो होते हैं वो बेस होते हैं। जैसे आपने ये देखा होगा कि अगर N A two O को पानी में मिलाओगे, N A two O को पानी में मिलाओगे तो क्या बन के आएगा? या एक काम करता हूँ, इससे समझा देता हूँ, ये समझा देता हूँ, ये ज़्यादा अच्छा है। पहला example, N A two O C O two को मिलाएंगे तो क्या बन के आएगा, है ना। N A two O C O two को मिलाओगे तो क्या बन के आएगा, क्या बनना चाहिए, क्या लगता है आपको? N A two C O three बनना चाहिए, वेरी गुड, है ना। N A two C O three बनेगा, तो सबको ये समझ में आ रहा होगा। इसमें तो N A two C O three बनेगा। ये कैसा ऑक्साइड है? N A two O कैसा ऑक्साइड होता है? हम्म N A two O कैसा ऑक्साइड होता है? बेसिक ऑक्साइड होता है, क्योंकि मेटल का ऑक्साइड है, सबको पता है, तो it's basic oxide, है ना। और सी ओ टू कैसा ऑक्साइड होता है? C O two, C O two कैसा होता है? एसिडिक ऑक्साइड होता है, है ना। तो वैसे तो लोग, ये एक बार क्वेश्चन आ चुका है, उसमें JEE-MAIN में क्वेश्चन आ चुका है, लेकिन लोगों ने इस तरीके से मेटल का नॉन मेटल सा करके ही बता दिया था, है ना। अगर आप, लेकिन एक्चुअली वो मुझे ऐसा लगता है कि एग्जामिनर पूछना चाह रहा होगा लक्स फ्लड डेफिनेशन के बारे में, लेकिन लोगों ने दूसरे तरीके से उसका आंसर कर दिया था। ठीक है, कोई बात नहीं, वैसे भी कर सकते हैं। अगर आप इसे ध्यान से देखो तो यहाँ ये क्या बनेगा, ये सॉल्ट बनेगा। तो आप लोग जानते हैं कि एसिडिक सॉल्यूशन, आप समझते हैं ना, acidic solution और बेसिक सॉल्यूशन, उल्टा लिख दिया, अपने को समझना ये होगा कि आप ये मानते हैं कि N A two O का पानी में सॉल्यूशन क्या बनेगा, N A O H बनेगा, और सी ओ टू का पानी में सॉल्यूशन क्या बनेगा, H two C O three बनेगा। तो ये बेसिक सॉल्यूशन है, ठीक है, और ये कैसा है, एसिडिक सॉल्यूशन है। तो बेसिक सॉल्यूशन और एसिडिक सॉल्यूशन मिलके क्या बनाते हैं, सॉल्ट प्लस वाटर बनाते हैं। पानी उसमें बनता है। पानी कब बनता है, जब आपके पास सॉल्यूशन में आप न्यूट्रलाइजेशन करा रहे होते हो तो पानी बनता है, है ना। लेकिन अगर आप लेकिन अगर आप पानी हटा दोगे, जैसे ये क्या होगा, ये बेसिक ऑक्साइड है, ये एसिडिक ऑक्साइड है, ये पानी नहीं है, तो केवल सॉल्ट बनेगा, पानी नहीं बनेगा। तो एसिडिक ऑक्साइड और बेसिक ऑक्साइड, एसिडिक ऑक्साइड और बेसिक ऑक्साइड मिलकर भी सॉल्ट बना सकते हैं। ये हमेशा नहीं है, ऐसा मत सोचना कि आपको हमेशा बस अगर मैं किसी से कहता हूं कि सॉल्ट कैसे बनेगा तो मुझे एक ही जवाब आता है कि सर एसिड और बेस को मिलाएंगे तो सॉल्ट बनेगा। बाकी कहते हैं कि सर आप खुद समझदार हो, आप खुद समझ लेना कि एसिड में एसिडिक ऑक्साइड की बात कर रहा हूँ कि एसिड में मैं एसिडिक सोल्यूशन की बात कर रहा हूँ। ऐसा कोई जवाब क्लास में आता नहीं है कभी, है ना। तो एसिडिक ऑक्साइड का मतलब जो होता है, मतलब आपको बोलना क्या चाहिए था कि आप मुझे बताइए कि सर आप कौन से कौन से मीडियम में बात कर रहे हैं। अगर आप एसिडिक मीडियम में, अगर आप एक्वस मीडियम में बात कर रहे हैं तो एसिडिक सोल्यूशन और बेसिक सोल्यूशन मिलकर सॉल्ट प्लस वाटर बनाएगा। लेकिन अगर मीडियम एक्वस नहीं है तो एसिडिक ऑक्साइड और बेसिक बेसिक ऑक्साइड और एसिडिक ऑक्साइड मिलकर सॉल्ट बनाएगा। जरा आप क्लोज व्यू देखिए N A two C O three का, तो आपको मिलेगा कि ये दो Na plus है और एक C O three two negative है, ठीक है, ये है। तो ये N A two O अचानक Na plus में कैसे कन्वर्ट हुआ? तो लक्स फ्लड डेफिनेशन जो कहती है कि इसने N A two O ने क्या किया होगा, एक ऑक्साइड आयन इसको दिया होगा। इसके पास ये एक आयनिक कंपाउंड है, सबको समझ में आ रहा होगा, N A two O is an ionic compound. इसके पास Na plus ion और ऑक्साइड आयन रहे होंगे, ऑक्साइड आयन इसको दे दो। जरा आप लोग क्या समझते, ये समझ जाएंगे कि सी ओ टू अगर ऑक्साइड आयन को गेन करेगा तो क्या बना देगा, C O three two negative बना देगा। और ये अपना जब ऑक्साइड आयन देगा, N A two O जो है ना, N A two O जो है ना वो क्या करेगा, जब अपना ऑक्साइड आयन देगा तो क्या बना देगा, इसके पास दो Na plus ion बचे हुए हैं, वो दो Na plus और ये कार्बोनेट आयन, ये दोनों मिलके क्या बना रहे हैं, ये दोनों मिलके क्या बना रहे हैं, हाँ ये दोनों मिलके N A two C O three बना रहे हैं। ये लक्स प्लस डेफिनेशन भी आती है, किसकी, एसिड बेस की आती है लक्स प्लस डेफिनेशन जो रहता है। इवन जो आप ये रिएक्शन लिखते हैं, ये नोट कर लिया होगा आपने, अभी आपने मैंने एक रिएक्शन लिखा था आपको, कौन सा, N A two O plus H two O वाला। ये रिएक्शन में जब आप N A O H बनाते हो, पता कैसे बनता है N A O H, ये N A O H कैसे बनता है, इस N A O H में क्या होता है, ये एक ऑक्साइड आयन क्या करता है, डोनेट करता है इसको, और पानी में जो ऑक्साइड आयन होता है वाटर के साथ जब वो रिएक्ट करता है, जुड़ता है, तो वो दो O H ion बनाता है। इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लगभग जो होता है, इस रिएक्शन का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट जो होता है टेन की पावर ट्वेल्व के बराबर होता है। बहुत हाई मतलब पावर से रिएक्शन होती है ऑक्साइड आयन। इससे प्रोटॉन एक्सेप्ट करता है फटाफट, क्योंकि आपको पता है ये अच्छा खासा क्या होगा, बेस होगा, तो इससे प्रोटॉन एक्सेप्ट करके दो OH आयन बनाता है। तो इसके दो OH आयन और इसके दो Na plus, दो Na plus और इसके दो OH आयन मिलके क्या बनाते हैं, दो N O H बनाते हैं। तो इस तरीके से फॉर्मेशन होता है N O H वगैरह का, है ना, ये रहता है। आ रही बात समझ में? तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर ये ऑक्साइड आयन डोनर है, इसलिए क्या होगा, ये बेस होगा, ये एसिड होगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, ये ऑक्साइड आयन डोनर है तो ये बेस हो जाएगा, और ये ऑक्साइड आयन एक्सेप्टर है तो क्या हो जाएगा, एसिड हो जाएगा। तो एसिडिक ऑक्साइड और बेसिक ऑक्साइड की जो एसिडिटी होती है वो लक्स फ्लड डेफिनेशन से समझाई जाती है। यहाँ मैंने थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन दे दिया है, आप लोग इसको, इससे काम आपका चल जाएगा, आप इसे नोट कर लीजिए, आपके लेवल पे इसका काम चल जाएगा। बाकी फिर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लेक्चर देख लेना, है ना, यूट्यूब पे भी पड़े हुए हैं, पी ब्लॉक में पड़े हुए हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लेक्चर बहुत सारे पड़े हैं, अभी पढ़ाया था ट्वेल्थ वालों को, तो उसमें ये सब चीज़ें यूज़ की हैं मैंने बहुत सारी, तो वहाँ से आप लोग थोड़ा सा देख सकते हो। आयनिक में यहाँ से जाने की ज़रूरत नहीं है, है ना, आयनिक के लेक्चर यूट्यूब पर नहीं है, है ना, ये हो जाएगा। अब नोट्स कैसे भेजेंगे, नोट्स तो अब आप बनाइए, मैं तो कैसे बने भेजूंगा, आईपैड पे थोड़ी ना पढ़ा रहा हूँ, है ना, ठीक है। तो ये आप इस पे कर लीजिए, ये नोट करो, आगे बढ़ते हैं, है ना। नेक्स्ट हेडिंग लिखो, सॉल्वेंट सिस्टम ऑफ। टाइम लगेगा बेटा, अगर आप मेरे से पढ़ोगे तो टाइम लगेगा, है ना, मेरे से पढ़ोगे तो टाइम लगेगा, है ना, है ना, मेरे वरना तो प्रॉब्लम आएगा। बाकी लोग जो है ना वो जो है ना, मैं मैं से नहीं पढ़ा पाता हूँ, है ना, फटाफट वाला जादू जादूगरी नहीं कर पाता हूँ ना क्लास में, टाइम लगेगा मेरे से पढ़ोगे तो थोड़ा सा, लेकिन हाँ ये है कि ख़त्म होगा आपको, मतलब कॉन्फिडेंस आएगा चैप्टर में। तो यहाँ पर यहाँ पे क्या होगा कि इसमें लिख लो आप नेक्स्ट हेडिंग, सॉल्वेंट कोर्स कब तक कंप्लीट, कोर्स तो अभी आज ही कंप्लीट हो जाएगा, आप आप आज से ही पढ़ना बंद कर दो, क्लास में आना बंद कर दो आज से, आज ही कंप्लीट हो गया कोर्स आपका, है ना। केवल आ, मेरे को आ, आप लोग ध्यान रखना इस चीज़ के लिए कि जब आप लेक्चर अटेंड कर रहे हो तो जो चल रहा है ना बोर्ड पे, इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन आप चैट में मत लिखना, है ना, कोई भी कुछ भी, मतलब अपन को क्या हंड्रेड परसेंट उसी इंस्टेंट पे प्रेजेंट रहना चाहिए, है ना, वो चाहिए। किसी से कोई ऐसी कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है कि उसके उसका फ्यूचर खराब करेंगे, है ना, ठीक ही कर रहे हैं, मतलब अपने हिसाब से जो सही लग रहा है वो सही कर रहे हैं, है ना। या तो कहो फिर नहीं पढ़ाएं तो ठीक है, जैसा लोग करते हैं वैसे ही करते रहेंगे, है ना, पढ़ाएंगे तो समय लगेगा, है ना, ठीक है।
ये नोट कर लिया आपने, ये नोट कर लिया है, हम्म, ये नोट हो गया। ओके, now now आगे बढ़ते हैं इसमें और जस्ट फटाफट काम करो। कोशिश यही है आपको जल्दी कराएंगे ज़्यादा, इसीलिए बताया है, इतना नहीं गया, डिटेल में नहीं गया, वरना लक्स प्लस डेफिनेशन का ही पूरा एक लेक्चर हो जाता है, तो इतना डिटेल में नहीं गया हूँ, बट लेकिन बताया है क्योंकि पूछा, उन्होंने पूछा है, है ना भाई। उन्होंने ये क्वेश्चन जैसे पूछा था, मेरे ख्याल से ये पूछा था कैल्शियम ऑक्साइड और एस आई ओ टू का रिएक्शन पूछा था C S I O three में, ये पूछा था कि कौन एसिड होगा कौन बेस होगा। तो सभी ने मेटल था, मेटल का ऑक्साइड को बेसिक बता दिया और नॉन मेटल के ऑक्साइड को एसिडिक बता दिया, और ऐसे सबने काम चला लिया। लेकिन एक्चुअली हो क्या रहा था कि ऑक्साइड आयन यहाँ जा रहा था, तो कैल्शियम टू पॉजिटिव आयन और S I O three two negative बन रहा था। ये दोनों कंबाइन करके क्या बना रहे थे, ये बना रहे थे। अब अगर अब अगर एग्जामिनर को लगे और उसने ऐसे दे दिया N A two O plus H two O से टू एन ओ एच दे दिया, अभी वो पूछता है कौन सा एसिडिक ऑक्साइड है कौन सा बेसिक ऑक्साइड है, तो लोगों को लगेगा कि यार वाटर तो न्यूट्रल होता है, ये कैसे मैं एसिड लिख दूं, कैसे इसको तो लोग बेस लिख देंगे, लेकिन इसको एसिड लिखने में क्या करेंगे, घबराएंगे, है ना, इसको एसिड लिखने में घबराएंगे, पानी को तो न्यूट्रल बोलते हैं, है ना। जनरल पब्लिक तो घबराएगी, लेकिन जिसने जिसने लक्स प्लस डेफिनेशन पढ़ा होगा वो समझ जाएगा कि यहाँ पे ऑक्साइड आयन जा रहा है इसके पास, इसका और ये इसके पास दो एन ए प्लस बचेंगे, ये दोनों मिलके क्या हो जाएगा, ये दोनों मिलके दो ओ एच आयन बना लेंगे, इससे करके क्या आ जाएगा, एन ओ एच आ जाएगा। तो ये आप कर पाओगे इस तरीके से, है ना। क्वेश्चन जो है ना लीक से हटके भी कभी कभी आते हैं, तो ये कर लीजिएगा ना, ठीक है। चलो काफी हो गया इसमें काम। नाउ आगे बढ़ते हैं और एक लास्ट सिस्टम है अपना, नेक्स्ट हेडिंग लिखिए, solvent system of acid base. हाँ, इन सब के जो टेक्स्ट बुक में जो थ्योरीज हैं वो मैं आपको पहुंचा सकता हूँ, जहां से मैंने पढ़ा है वो सब मैं दे सकता हूँ, उनके सारे प्रिंट आउट या पी डी एफ हैं वो सब आपको मैं दे सकता हूँ। Solvent system of acid base, solvent system of acid base है ना, ये क्या होता है, तो सॉल्वेंट सिस्टम में ये कहा जाता है कि अगर कोई अगर कैटायन कॉन्सेंट्रेशन कैटायन कॉन्सेंट्रेशन कोई सब्सटेंस आपने मिलाया और वो कैटायन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा रहा है तो वो एसिड होगा, और अगर कोई सब्सटेंस आपने बढ़ा मिलाया और वो एनायन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा रहा है तो क्या हो जाएगा, वो बेस हो जाएगा। Substance which increase cation concentration, ठीक है, substance which increase which increase cation concentration क्या होगा, वो एसिड होगा, जो एनायन कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाएगा वो बेस होगा। सॉल्वेंट सिस्टम की अगर बात करें तो अगर हम वाटर को एज ए सॉल्वेंट ले लें, पानी को एज ए सॉल्वेंट लेंगे तो वो क्या होगा, वाटर को एज ए सॉल्वेंट लोगे तो उसमें कैटायन और एनायन कौन से हैं, कैटायन कौन है पानी में? पानी में कैटायन कौन सा है बोलो? पानी में कैटायन कौन है? हाँ, H plus ion है। और एनायन कौन है? O H ion है। तो कोई भी ऐसा सब्सटेंस मिलाओ जो H plus ion बढ़ा दे। कौन, कोई नाम बताओगे कोई ऐसा सब्सटेंस जो पानी में H plus ion concentration बढ़ा दे, कैटायन की कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दे? H C L है, तो H C L को आप एसिड क्लेम करोगे करोगे H two S O four को एसिड क्लेम करोगे। What about N A O H, H two C O three को क्लेम करोगे। N A O H क्या करोगे? N A O H क्या बढ़ाएगा? बेस क्लेम करोगे करोगे हम्म जब आप इसमें H C L मिलाओगे तो क्या होगा? H plus ion concentration बढ़ेगी, और N A O H मिलाओगे तो क्या होगा? ये बढ़ेगी। ठीक है, आ रहा है बात समझ में, है ना? आ रही क्लियर, क्लियरिटी समझ में आ रही है ना? अब जैसे होगा क्या कि अगर आप ब्रोमीन लिक्विड की बात करें, ब्रोमीन लिक्विड होता है, तो ब्रोमीन लिक्विड में अगर आप देखेंगे तो उसमें बी are three plus होगा और बी are three minus होगा, ऐसे ये सॉल्वेंट है, है ना। अब ब्रोमीन लिक्विड को आपने एज ए सॉल्वेंट लिया हुआ है, समझना ध्यान से, ब्रोमीन लिक्विड को आपने एज ए सॉल्वेंट लिया हुआ है। अब इसमें किसी ने क्या किया, इसमें किसी ने सीजियम ये मिलाया, C S B R three, ठीक है, ठीक है, ये C S B R three बुलाया, ठीक है। तो C S B R three जब मिलाओगे तो ये क्या कंट्रीब्यूट करेगा? C S B R, how C S B R three will work? ये जो ये सोल्यूट है और ये सॉल्वेंट है, तो सोल्यूट ये कैसे काम करेगा इसमें बोलो? ये सोल्यूट जो है ना एसिड की तरह काम करेगा या बेस की तरह काम करेगा? हाँ, कैसे काम करेगा? बेस की तरह काम करेगा। क्यों? क्योंकि जो C S B R three जब पानी में जा, इसमें जाएगा, सॉल्वेंट में जाएगा, तो उसमें ये दो तरीके के आयन होंगे, सीजियम पॉजिटिव आयन और B R three minus ion. ये क्वेश्चन भी आ चुका है JEE-MAIN में, है ना। उन्होंने C S B R three में आपसे आयंस पूछे थे, ये क्वेश्चन आ चुका है, आप देख लेना। Caesium C S B R three में कौन कौन से आयंस एग्जिस्ट करते हैं, इतना ही क्वेश्चन था केवल। तो उसमें आपको सीजियम प्लस आयन और ब्रोमाइड थ्री माइनस आयन को टिक करना था। तो ये जो सोल्यूट है वो ब्रोमाइड थ्री माइनस आयन को कंट्रीब्यूट करेगा, एनायन को कंट्रीब्यूट करेगा, because it is going to be increase the anion concentration, that's why C S B R three is claimed as C S B R three is claimed as base. So ये सॉल ये होता है solvent system of acid base, ठीक है। इसके क्वेश्चन भी होने चाहिए सीट में, पहले भी, पहले हम लोग कुछ न्यूमेरिकल वगैरह हम पहले तो होते थे, अब पता नहीं देते हैं कि नहीं देते, पहले होते थे ना। तो यहाँ पे खत्म होता है आपका एसिड बेस कॉन्सेप्ट, पूरा खत्म कर दिया है, मैं सारा कुछ बता दिया आपको एसिड बेस के बारे में, है ना, इस तरीके से ना।
नहीं, बी सीजियम पे पॉजिटिव चार्ज आएगा ना, सीजियम पे तो पॉजिटिव चार्ज ही आएगा, तो इस पे क्या होगा, इस पे माइनस चार्ज ही आएगा बच्चों, इसलिए ब्रोमीन पे मैंने माइनस चार्ज लगाया, क्योंकि सीजियम तो निगेटिव चार्ज नहीं ले सकता है ना, सीजियम तो निगेटिव चार्ज नहीं ले सकता है ना, इसलिए है। डन हो गया, चलो आगे बढ़े, है ना, ठीक है। नाउ आगे इसमें नोट कर लो आप लोग, फटाफट नोट करो, जल्दी से जल्दी से नोट करो, नोट हो जाए तो बताओ। डन हो गया, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं और ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग लिखोगे आप लोग, और वो है Arrhenius theory of weak electrolyte, Arrhenius theory of weak electrolyte, है ना, ठीक है। तो आर्हेनियस ने क्या समझाया था कि अगर कोई वीक इलेक्ट्रोलाइट होगा जैसे ए बी, तो वो कम परसेंटेज में डिसोसिएट करेगा, तो ये वाला पार्ट इसका ऐसे करके डिसोसिएट होगा। तो उसने सिर्फ यही बोला था कि डिसोसिएटेड पार्ट और अनडिसोसिएटेड पार्ट के बीच में एक इक्विलिब्रियम रहता है जिसको Ionic Equilibrium बोलते हैं। यही समझाया था आर्हेनियस ने और कुछ नहीं समझाया था, क्योंकि इक्विलिब्रियम है तो क्या होगा, इक्विलिब्रियम है तो इसका एक इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होगा के आई, आई मतलब आयनाइजेशन, because यहाँ पे आयनाइजेशन हो रहा है। तो इसने यही कहा कि भाई आप इसको ऐसे लिख लो, ए प्लस आयन की कॉन्सेंट्रेशन, इस तरीके से बोला था। ये थ्योरी थी, ये किसने सबसे पहले समझाया, ये आर्हेनियस ने समझाया था। बाकी उन्होंने यही बताया था कि पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज कैसा रहेगा, बराबर रहेगा। Number of positive, number of cation और नंबर ऑफ एनायन तो बराबर नहीं होंगे, लेकिन पॉजिटिव ये बराबर रहेगा, ठीक है। थ्री बी are to, हाँ तो छह बी are to है ना यहाँ पे, क्या कह रहा है ये I I T S print. आप आप मैं आपको वो माइक ओपन कर रहा हूँ, आप क्या कहना चाह रहे हो बोलो जरा जल्दी जल्दी, आप हैंड रेस करो, क्या हैंड रेस करो आप। I I T S print जो है क्या कहना चाह रहे हैं sir? Three B R two से बी are three plus, नहीं ऐसे नहीं बनेगा, ये तो नहीं बनेगा जो आप बनाना चाह रहे हैं, ये नहीं बनता है, नहीं नहीं इस तरीके से नहीं बनता है ना, ये नहीं बनेगा ना, ठीक है, वो नहीं है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, वो सर जैसा आप उसमें बनाते हैं ना इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल वाले पार्ट में, वैसा नहीं बनेगा ना, इस तरीके से आयनाइज होता है लिक्विड, है ना।
हाँ ये वीक है, मतलब वीक मतलब ऐसा है कि कुछ परसेंटेज में डिसोसिएट हुआ है ना। बाकी फिर क्या होगा, जो के आई है, के आई में ये के होता है और के बी होता है, K for equilibrium constant, A for acid, है ना। तो ये वीक एसिड के लिए लिखा जाता है, ये वीक बेस के लिए लिखा जाता है, ऐसे करके है, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग लिखोगे आप लोग और वो है degree of dissociation. Degree of dissociation alpha होता है। क्या होता है अल्फा, जानते हैं आप लोग अल्फा के बारे में? डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के बारे में जानते हैं? क्या जानते हैं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के बारे में? क्या जानते हैं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के बारे में, आप क्या जानते हो? हम्म Number of moles dissociated upon total moles, है ना, ठीक है, ओके। तो आ, वैसे तो यही है, है ना, कि सब लोग यही बोलते हैं moles dissociated upon initial mole, सब लोग यही देखते हैं, ठीक है। इससे लेकिन आपका कुछ होगा नहीं, मतलब कोई भला नहीं होगा। मोल्स डिसोसिएटेड ये सारी किताबों में लिखा हुआ है, moles dissociated upon initial moles, है ना, और ये पूरे कोटा को पता है, तुम्हें फिर एक्स्ट्रा क्या पता है, ठीक है। तो इससे बहुत ज़्यादा आपका भला नहीं होगा इस वाले से ना। उससे अच्छा है कि आप ये वाला लैंग्वेज याद रखिए, ये जो मैं स्टार मार्क कर रहा हूँ ये आपके काम का है। वो क्या है, moles dissociated, moles dissociated with respect to one mole. ये लैंग्वेज आप याद रखिएगा, moles dissociated with respect to one mole, यही क्या होता है, ये अल्फा होता है। इसीलिए जब आपसे कभी कोई कहता है कि परसेंटेज डिसोसिएशन बताओ, तो आप अल्फा को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हो, है ना। जब भी आपसे कोई कहता है, है ना, डिसोसिएट का क्या मतलब, डिसोसिएट का मतलब टूटना, आयनाइज होना। ये ये जो ब्रेक हुआ है ना, कैटायन और एनायन में जो ब्रेक हुआ है, इसका मतलब है डिसोसिएशन, ठीक है, यही है डिसोसिएशन, ठीक है, ठीक है। वैसे ज्यादा अच्छा जो शब्द है यहाँ पे वो Degree of Ionization होता है, आयनाइज हुआ है यहाँ पे, डिसोसिएशन नहीं बोलना चाहिए, लेकिन फिर भी आ, क्योंकि वहां पे जैसे एच टू बॉन्ड को टूटना उसको डिसोसिएशन बोलते हैं, यहाँ पे ionization is a better word, but ठीक है, कॉमन लैंग्वेज में हम लोग यूज करते रहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, यूज करो, उसका यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे जो कॉन्सेप्ट है वो यही है कि अल्फा जो होता है वो वन के रिस्पेक्ट में होता है, वन के रिस्पेक्ट में होता है, वन से कितना डिसोसिएट हुआ वो अल्फा होता है। तो परसेंटेज क्या होता है, हंड्रेड के रिस्पेक्ट में होता है। तो अगर अल्फा वन के रिस्पेक्ट में है तो परसेंटेज डिसोसिएशन निकालने के लिए क्या करोगे, अल्फा की वैल्यू को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे। बहुत सिंपल है, सिंपल सा है। अगर आपके पास दस मोल थे, दस मोल में दो मोल डिसोसिएट हो गए तो अल्फा की वैल्यू कितनी आएगी, दस मोल थे, दो मोल डिसोसिएट हो गए तो अल्फा की वैल्यू कितनी आएगी, पॉइंट टू आएगी, और परसेंटेज कितना आएगा, ट्वेंटी परसेंट आएगा। बस सिंपल सा इतना ही है, इतना ही ध्यान रखिए आप। अल्फा का अल्फा का वैल्यू वन के रिस्पेक्ट में डिफाइंड होता है, और जब परसेंटेज आपको पता होगा वो निकालना हो तो वन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो। किसी ने कहा कि कोई भी सब्सटेंस है वो फोर्टी परसेंट डिसोसिएटेड है, तो अल्फा कितना आएगा? अल्फा कितना आएगा? पॉइंट फोर। कैसे पता किया कि भाई परसेंटेज है तो परसेंटेज तो सौ के रिस्पेक्ट में है, तो सौ के रिस्पेक्ट में चालीस, तो एक के रिस्पेक्ट में कितना? एक के रिस्पेक्ट में पॉइंट फोर हो जाएगा। ये काम करना, इस काम से कभी भी न्यूमेरिकल गलत नहीं होगा, कभी भी न्यूमेरिकल में कोई मिस्टेक नहीं होगी। तो अल्फा के बारे में बात हो गई। नेक्स्ट हेडिंग आप लोग लिखोगे और वो है Ostwald law of dilution. Next heading लिखो आप और वो है Ostwald law of dilution, Ostwald law of dilution, ठीक है। तो डाइल्यूशन तो समझते हैं ना आप लोग, क्या होता है डाइल्यूशन? What is dilution? हाँ, डाइल्यूशन क्या होता है? एडिंग वाटर है ना, पानी मिलाना। एक होता है पानी मिलाना, एक होता है पानी फेरना, है ना। दो चीजें होती हैं हिंदी में, एक होता है पानी मिलाना और एक होता है पानी फेरना, है ना। तो पानी नहीं फेरेंगे, पानी मिलाएंगे, ठीक है, ओके। तो कॉन्सेप्ट यही है कि डाइल्यूशन की बात की जा रही है, ओस्टवाल्ड लॉ ऑफ डाइल्यूशन। तो इनका कहना क्या था? इनका कहना यह था कि अगर कोई वीक इलेक्ट्रोलाइट ए बी है और वो आयनाइज हो रहा है ऐसे करके, और उसकी initial concentration T equal to zero पे सी है, जीरो है, जीरो है, और इसका जो Degree of Ionization है, इसकी जो Degree of Ionization है वो अल्फा दे रखी है, अल्फा दे रखी है Degree of Ionization, ठीक है, अल्फा की वैल्यू है। तो कुछ समय के बाद ये डिकम्पोज करेगा तो कितना बचेगा, यहाँ कितना बचेगा, ए बी की जगह कितना लिखूं, कितना बचेगा, यहाँ कौन सा कंसंट्रेशन लिखते हो, यहाँ पे बचा हुआ या रिएक्टेड? हाँ, बचा हुआ लिखोगे, कितना बचेगा, सी माइनस सी अल्फा। कैसे बताया आपने? एक मोल से कितना डिकम्पोज करता है कोई सब्सटेंस, अगर अल्फा दिया हुआ है, एक मोल से कितना डिकम्पोज करता है, एक मोल से अल्फा, दो मोल से, दो मोल से दो अल्फा, तीन मोल से तीन अल्फा, ठीक है, सी मोल से, सी मोल से, सी मोल से सी अल्फा।
तो इस तरीके से यहाँ पे ये मैंने बताया था, ये हो जाएगा, इनको पुट करके रख दो, अपने आप आ जाएगा, है ना। तो इनकी वैल्यूज रखो, देखो आ जाएगा ये। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो के आई होगा वो क्या होगा, ये होगा C alpha into C alpha, C times of one minus alpha, C से सी खत्म हो जाएगा, के आई क्या होगा, C alpha square upon one minus alpha, ये रिजल्ट बन जाता है, बन जाएगा, है ना। अब यहाँ पे आप एक कंडीशन अप्लाई करिएगा, यहाँ पे एक कंडीशन लगाना, क्या कंडीशन लगाना, एक कंडीशन लगा देना यहाँ पे क्या, कि अगर अल्फा if if लिखिएगा, if if alpha is less than one, अगर अल्फा वन के रिस्पेक्ट में काफी छोटा है तो हम क्या करेंगे, वन माइनस अल्फा को नियरली वन मान लेंगे, ठीक है। ये हमने कंडीशन लगाई है, ये कंडीशन लगाई है, है ना। और यहाँ हो जाता है because यहाँ पे आयनाइजेशन बहुत कम होता है, Ionic Equilibrium में आयनाइजेशन बहुत कम होता है। हम लोग लगभग वीक सब्सटेंसेस को ही पढ़ रहे होते हैं, काफी वीक को पढ़ रहे होते हैं, है ना, मतलब मॉडरेट से भी पीछे वाले लगभग लगभग पढ़ाए हो रहे हैं, ठीक है। अप्रोक्सीमेट वैल्यू काफी कम आती, पॉइंट वन परसेंट तक भी आ जाए तो भी आप निगलेक्ट कर पाओगे, बताता हूं मैं आपको, है ना, इसके बारे में। तो यहाँ पे आप अल्फा की वैल्यू काफी कम होगी और काफी कम होने से क्या होगा, मान लेते हैं कंडीशन है कि यदि इफ लगाए, यदि अल्फा वन से छोटा है तो वन माइनस अल्फा को हम वन मान सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या बचेगा, के I equal to क्या बचेगा, वो बचेगा सी अल्फा स्क्वायर, है ना। तो अल्फा स्क्वायर क्या हो जाएगा, के आई बाई सी, तो अल्फा क्या हो जाएगा, under root K I by C, ऐसे हो जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> लेकिन अगर आपका आपका जो वीक एसिड होगा, तो वीक एसिड के लिए जो के आई होगा वो किसके बराबर होगा, के ए के होगा। तो अल्फा जो वीक एसिड का फॉर्मूला बनेगा, फॉर्मूला लिख लीजिए, इस वाले टॉपिक में फॉर्मूले बहुत हैं, के ए बाई सी हो जाता है। आपका अगर वीक बेस होगा तो वीक बेस के लिए के आई क्या बन जाएगा, बोलो, के बी बन जाएगा। तो अल्फा फॉर वीक बेस क्या हो जाएगा, रूट के अंदर K B by C हो जाएगा। ये फॉर्मूले हो गए। अब ओस्टवाल्ड ने क्या कहा, ओस्टवाल्ड ने कहा कि भाई देखो अगर आप डाइल्यूशन अगर आप करोगे, ओस्टवाल्ड ने क्या बोला, ओस्टवाल्ड ने बोला कि अगर आप डाइल्यूशन करोगे तो ऑन एडिंग वाटर या ऑन डाइल्यूशन, इन्होंने कहा कि ऑन डाइल्यूशन या ऑन एडिंग वाटर, डाइल्यूशन करने पे क्या होगा, डाइल्यूशन करने पे कॉन्सेंट्रेशन जो है ना वो ये होता है number of moles upon volume. तो उसने कहा कि भाई देखो डाइल्यूशन करने पे क्या होगा, डाइल्यूशन करने पे कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगा, सी कम हो जाएगा, सी कम होगा तो अल्फा बढ़ जाएगा। डाइल्यूशन करने पे क्या होता है, सी कम होता है और अल्फा क्या होता है वो बढ़ जाता है। यही ओस्टवाल्ड लॉ ऑफ डाइल्यूशन था कि वीक एसिड का डाइल्यूशन करने पर, है ना, है ना, ठीक है। यहाँ पे जो है ना इसने यही बोला कि डाइल्यूशन करने पर क्या होगा, डाइल्यूशन करने पर वॉल्यूम बढ़ेगा, पानी का वॉल्यूम बढ़ेगा, और वॉल्यूम बढ़ने से क्या होगा कि कॉन्सेंट्रेशन कम होगी, और कॉन्सेंट्रेशन कम होने पर क्या हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाने पर अल्फा की वैल्यू बढ़ जाएगी। अल्फा की वैल्यू बढ़ने का मतलब है वो इक्विलिब्रियम जो लिखा है आपको, वो इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में आएगा, पानी मिलाने पर वो इक्विलिब्रियम जो लिखा है ना किस हाँ फॉरवर्ड आएगा। वेरी गुड, फॉरवर्ड आएगा। आपको ली चैटलियर प्रिंसिपल याद है? ली चैटलियर प्रिंसिपल याद है? ली चैटलियर प्रिंसिपल याद है? वॉल्यूम बढ़ाने पर ली चैटलियर प्रिंसिपल में इक्विलिब्रियम कहाँ जाता था? हाँ, वॉल्यूम बढ़ाने पर, वॉल्यूम बढ़ाने पर इक्विलिब्रियम किस डायरेक्शन में जाता था? जिधर नंबर ऑफ मोल्स ज्यादा होंगे वहां जाता था, जहां पे नंबर ऑफ मोल्स ज्यादा होते थे, ठीक है। यहाँ अब वहां पे वॉल्यूम कैसे बढ़ाते थे, वहां पे इक्विलिब्रियम में वॉल्यूम कैसे बढ़ाते थे? केमिकल इक्विलिब्रियम वॉल्यूम बढ़ाने का तरीका था पिस्टन लगा दिया था, पिस्टन को ऊपर ले आते थे, वॉल्यूम बढ़ाते थे, है ना। यहाँ वॉल्यूम कैसे बढ़ाया जा रहा है? पानी मिला के, ठीक है, वाटर मिला के। तो यहाँ जब भी पानी मिलाओगे इक्विलिब्रियम वहां जाएगा जहाँ आयंस ज्यादा होंगे। यहाँ पानी जब भी मिलाओगे इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड जाएगा जहाँ पे आयंस ज्यादा होंगे। केमिकल इक्विलिब्रियम में जब वॉल्यूम बढ़ाओगे तो इक्विलिब्रियम वहां जाएगा जहाँ नंबर ऑफ मोल ज्यादा होंगे। तो केमिकल इक्विलिब्रियम मोल से चलता है, Ionic Equilibrium आयन से चलता है। कंसेप्ट लगभग लगभग सेम ही है, बट वॉल्यूम बढ़ाने का तरीका डिफरेंट है। वहाँ पे पिस्टन को वॉल्यूम बढ़ाते वो ऊपर ले जाते हैं, यहाँ पानी मिला के वॉल्यूम बढ़ाया जाता है। दोनों जगह अलग है लेकिन तरीका वही है। वहां पर भी वहीं जाएगा जहाँ पे मोल बढ़ेंगे, यहाँ पे वहां जाएगा जहाँ पे आयंस बढ़ेंगे। ठीक है, आ गया समझ में? Just type super clear S C R, दोनों कंसेप्ट समझ में आ गए, केमिकल इक्विलिब्रियम का भी Ionic Equilibrium का। Just type S C R super clear, है ना? क्लियर है सबको? बहुत अच्छी बात है, very good. Now come to the next, और अब करते हैं इस पे न्यूमेरिकल, है ना। अब इस पे करते हैं न्यूमेरिकल करेंगे। तो न्यूमेरिकल में क्या है देखो जरा, न्यूमेरिकल में क्या होगा, न्यूमेरिकल में आपको एक क्वेश्चन लिखना है, find alpha for zero point one molar C H three C double O H solution. ये क्वेश्चन है at twenty five degree Celsius, है ना। गिवन है आपको K of C H three C double O H, K of C H three C double O H is one point eight into ten की पावर माइनस फाइव, ये दिया हुआ है आपको। ये न्यूमेरिकल आपको सॉल्व करना है, है ना। ये न्यूमेरिकल आपको अल्फा की वैल्यू बतानी है, बताइए जरा, आपके पास एक मिनट है। हो गया, कितना आ रहा है? हाँ, three point one two ten की पावर माइनस टू, बिल्कुल यही आएगा। तो सभी लोगों ने क्या किया, सभी लोगों ने देखा कि ये वीक एसिड है, है ना। तो वीक एसिड के लिए क्या फॉर्मूला लगा दिया, ये वाला फॉर्मूला लगा दिया डायरेक्ट। चाहो तो ड्राइव करो ड्राइव करो, या नहीं करना है मत करो, है ना। सीधा फॉर्मूला लगाओ, अल्फा वीक एसिड का क्या होता है, रूट के अंदर के बाई सी, ये हो जाएगा, ठीक है। तो रूट के अंदर के बाई सी, आपने के की वैल्यू कितनी लिखी, one point eight into ten की power minus five divide by zero point one, So it is comes out to be root के अंदर one point eight into ten की power minus two, so three point one two ऐसे ही कुछ आना चाहिए इसका वैल्यू। देखो रूट में यही आ रहा है। टेम्परेचर क्यों दिया हुआ है? हाँ वन थ्री पॉइंट नहीं, वन पॉइंट थ्री फोर आएगा क्या? एक मिनट रुको, नहीं पॉइंट फोर टू तो नहीं आ रहा है, पॉइंट फोर टू नहीं आएगा। ये वैल्यू कितनी आएगी रूट के अंदर? सही वैल्यू निकालो तुम लोग, एक मिनट। आवाज आ रही है? हेलो, हाँ ओके अब आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपने फॉर्मूला लगाया है अल्फा का, ये वाला जो फॉर्मूला लगाया है, वैल्यू यही आएगी, कर लेना है ना सॉल्व करके। तो ये जो फॉर्मूला आपने लगाया है ये अप्रोक्सीमेटेड फॉर्मूला लगाया है, है ना, ये अप्रोक्सीमेटेड फॉर्मूला लगाया है। और इस फॉर्मूले में आपने एक अप्रोक्सीमेशन क्या किया है कि आपने अल्फा को वन के रिस्पेक्ट में छोटा माना हुआ है। जब आप ऐसा मानते हैं तभी ये वाला फॉर्मूला बनता है, अदरवाइज फॉर्मूला कौन सा बनता है? अदरवाइज फॉर्मूला बनता है C alpha square upon one minus alpha. ये पूरा फॉर्मूला है, ये विदाउट अप्रोक्सीमेशन का फॉर्मूला है, ये विद अप्रोक्सीमेशन का फॉर्मूला है, ठीक है। तो ऐसा करने के बाद आप क्या करिएगा, आप लोग परसेंटेज अप्रोक्सीमेशन भी देखा करो कि आपने कितने परसेंट अप्रोक्सीमेशन किया है। तो आपने क्या किया, आपने वन के रिस्पेक्ट में अल्फा को निग्लेक्ट किया है, किया है ना, और अल्फा की ऐसे करिए, since we have neglected alpha with respect to one, और अल्फा की वैल्यू कितनी आई है one point three four into ten की पावर माइनस टू। तो फिर सौ के रिस्पेक्ट में क्या होगा, तो सौ के रिस्पेक्ट में होगा one point three four into ten की power minus two into hundred, ये हो जाएगा वन पॉइंट थ्री फोर के बराबर। और आपका जो परमिटेड अप्रोक्सीमेशन है, है ना, जो कैलकुलेशन में जो परमिटेड अप्रोक्सीमेशन आप कर सकते हैं वो दस परसेंट तक कर सकते हो आप, ये परमिटेड है। तो फिलहाल अभी आपका one point three four percent ही अप्रोक्सीमेशन आ रहा है।
तो ये रिजल्ट आपका करेक्ट माना जाएगा, ये आंसर सही माना जाएगा। कभी ऐसा हुआ कभी ऐसा हुआ कि परमिटेड अप्रॉक्सीमेशन दस परसेंट से ज़्यादा आ गया। परमिटेड अप्रॉक्सीमेशन दस परसेंट से ज़्यादा कब आएगा? सुनना जो मैं बोलूँगा, परमिटेड अप्रॉक्सीमेशन दस परसेंट से ज़्यादा कब आएगा? जब आप वन के रिस्पेक्ट में पॉइंट वन से ज़्यादा वैल्यू वैल्यू को निग्लेक्ट करोगे। वन के रिस्पेक्ट में पॉइंट वन से ज़्यादा वैल्यू निग्लेक्ट करोगे। वन के रिस्पेक्ट में अगर आप पॉइंट वन तक की वैल्यू निग्लेक्ट करोगे तो दस परसेंट ही आएगा ना अप्रॉक्सीमेशन, हाँ या ना बताओ? Agreed? Just type A G R. One के रिस्पेक्ट में अगर पॉइंट वन वैल्यू को निग्लेक्ट किया, up to the point one neglect किया, तो क्या होगा? तो दस परसेंट आ जाएगा। तो मैं स्टूडेंट को यही समझाता हूँ कि यार एक काम करिएगा, आप लोग जब ये वाला फॉर्मूला लगाना, समझो आप लोग जब ये वाला फॉर्मूला लगाना, ये वाला, तो अल्फा की जो वैल्यू आए उसको देख लेना कि वो पॉइंट वन से कम है या नहीं है। अगर वो पॉइंट वन से कम है तो आपका आंसर करेक्ट होगा, और अगर ये वैल्यू पॉइंट वन से बड़ी आएगी तो फिर आप ये वाला फॉर्मूला नहीं लगा सकते, आपको वापस इस फॉर्मूले पे आना पड़ेगा। आप अप्रोक्सीमेशन नहीं कर सकते, अल्फा की वैल्यू बड़ी है वन से, है ना, इतनी बड़ी है कि उसे वन के रिस्पेक्ट में निग्लेक्ट नहीं किया जा सकता है। सुन लिया? सुन लिया, ठीक है, सबने ध्यान से सुन लिया है, बोलो, है ना, जस्ट टाइप यस, है ना, सबने सुन लिया है, ठीक है। तो वन के रिस्पेक्ट में निग्लेक्ट कब होगा? आपको तो क्वेश्चन में क्या करना है, आपके आपको क्वेश्चन में तो निग्लेक्ट ही करना है, आपको तो फॉर्मूला हर बार यही लगाना है। पहले ये लगा लो, फिर जो वैल्यू आए ना उसको देख लो, अगर वो वैल्यू पॉइंट वन से छोटी है तो बढ़िया, यही आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं। और पॉइंट वन से बड़ी है तो लिखो not permitted, लिखो। अगर आप मान लो प्रेजेंट कर रहे हो, किसी ने लिख के देने की बात की है ना, ठीक है, तो लिखो not permitted. Not permitted के बाद दोबारा इससे कैलकुलेट करो, है ना, ठीक है, इस तरीके से कैसे होगा। अब इस पे एक काम करते हैं, देखो मैं बताता हूँ आपको, ये नोट हो गया, इतनी बात तो समझ में आ गई, यहाँ तक कोई कोई दिक्कत नहीं ना, ये बात तो समझ में आई। अब मैं इसको और जस्टिफाई करता हूँ, है ना, अभी मैं इसको और जस्टिफाई करता हूँ। हाँ, टेम्परेचर का टेम्परेचर का आ, कोई रोल नहीं है ज़्यादा। टेम्परेचर जो बेसिकली ये डेटा जो दिया जाता है ना इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का, ये पच्चीस पर ही दिया जाता है, इसलिए ले लिया है। ये ये जो के है ना, ये टेम्परेचर डिपेंडेंट क्वांटिटी है, अगर टेम्परेचर बदलोगे तो ये बदल जाएगा, हम्म ठीक है, इस तरीके से रहेगा। नाउ अब मैं इसी क्वेश्चन को चेंज कर रहा हूं, आप लोग अपनी कॉपी में नया क्वेश्चन लिखना, मैं यहीं पे चेंज कर रहा हूं, है ना। और मैं क्या चेंज कर रहा हूं वो आप देखो, मैं ये चेंज कर रहा हूं, आपको अल्फा ही कैलकुलेट करना है। Find alpha for point अब इसके लिए अल्फा निकालो, करो, कैलकुलेट करो। नया क्वेश्चन लिखा है, find alpha for point triple zero one molar acetic acid solution. बाकी सब कुछ सेम है, के का वैल्यू वही है, टेम्परेचर वही है, सब कुछ वही है। कितना आंसर आ रहा है? Point four to. तो point four two value not permitted होगी ना? हाँ, पॉइंट फोर टू आ रहा है ना। Okay, so come to the next, आ जाते हैं वापस। और ये क्या कहता है, फॉर्मूला तो अपन को यही लगाना है, फॉर्मूला जो दिया था इसी को लगाएंगे पहले। तो ये क्या लिखेगा, यहाँ पे आप के लिखोगे, के कितना लिखोगे, one point eight into ten की power minus five divide by ten की power minus four, so comes out to be zero point one eight. इसको आप कैलकुलेट करोगे तो ये पॉइंट फोर टू आएगा। अल्फा की वैल्यू पॉइंट वन से बड़ी आ रही है, है ना। यहाँ पे कितने परसेंट अप्रोक्सीमेशन हो जाएगा, फोर्टी टू परसेंट अप्रोक्सीमेशन हो जाएगा, जो कि परमिटेड नहीं है, है ना। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, अपने कॉपी में लिखोगे not permitted. फिर क्या करोगे, जब not permitted होगा तो फिर ये वाला फॉर्मूला लगेगा बिना अप्रोक्सीमेशन वाला, के बराबर C alpha square upon one minus alpha, ये फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। और यहाँ क्या लिखोगे, यहाँ लिखोगे k equal to one point eight into ten की पावर माइनस फाइव, टेन की power minus four alpha square one minus alpha. यहाँ से ये कैंसिल कर देना, तो फाइनली क्या बन के आ जाएगा, फाइनली बन के आ जाएगा zero point one eight equal to alpha square upon one minus alpha. यहाँ पे आपको क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी पड़ेगी, ठीक है, क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी पड़ेगी और क्वाड्रेटिक सॉल्व करने के बाद आपको अल्फा की वैल्यू मिलेगी जीरो पॉइंट थ्री टू, ठीक है, इस तरीके की वैल्यू मिलेगी ना, पॉइंट थ्री टू या पॉइंट थ्री फोर ऐसा कुछ आता है आंसर। तो इस तरीके के आसपास ये पहुंचेगा और पहुंचेगा ही, है ना। यहाँ पे क्या हुआ पॉइंट, ठीक है, तो पॉइंट थ्री टू जो वैल्यू है वो नो डाउट पॉइंट वन से बड़ी जरूर है, लेकिन ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे अल्फा की value zero point three two होगा और ये पॉइंट वन से बड़ी जरूर है, लेकिन ये विदाउट अप्रोक्सीमेशन आई है, है ना, ठीक है, पॉइंट थ्री है ना, इस तरीके पॉइंट थ्री फोर आ रहा है क्या? हाँ पॉइंट थ्री फोर भी आ रहा है, मुझे याद शायद मुझे याद नहीं है, अभी पॉइंट थ्री फोर भी हो सकता है इसका आंसर। थ्री तो याद है, दूसरा डिजिट अभी याद नहीं आ रहा माइंड में, पॉइंट थ्री फोर भी हो सकता है, ठीक है, देख लेना, कोई दिक्कत नहीं। तो अपने वो कैलकुलेशन पे वाला, ठीक है, हाँ कोई दिक्कत नहीं है ना, सात्विक देख लो ये आ जाएगा ना, पॉइंट थ्री फोर कर लो, कोई समस्या नहीं है। तो इसमें मेरा कहना यही था कि यार जो बाद वाली वैल्यू आ रही है ना वो पॉइंट वन से बड़ी जरूर आ रही है, लेकिन भाई वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट है, वो विदाउट अप्रोक्सीमेशन से है, ध्यान रखना। ये नहीं कहोगे सर ये भी पॉइंट वन से बड़ी आ रही है मैं इसको भी नहीं मानूंगा। क्यों नहीं मानोगे भाई, ये तो बिना अप्रोक्सीमेशन के आ रही है, ये तो हंड्रेड परसेंट ट्रू वैल्यू है। अब अगर इसकी केमिस्ट्री को समझो तो क्या केमिस्ट्री हुई है कि आपने जो इससे पहले वाला क्वेश्चन था, इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था उसमें हमारी जो कॉन्सेंट्रेशन थी वो कितनी थी एसिटिक एसिड की। इससे पहले वाले क्वेश्चन में हमारी एसिटिक एसिड कॉन्सेंट्रेशन थी पॉइंट वन मोलर, और उस समय जो अल्फा निकल के आया था वो कितना निकल के आया, one point three four into ten की पावर ये निकल के आया था ना, वन पॉइंट थ्री टू है ना, तो आ, ये ये वैल्यू निकल के आई थी, है ना। तो अब one point three four into ten की पावर माइनस टू निकल के आई थी, है ना। अब उसके बाद आपने क्या किया, आपने जब सॉल्व किया जीरो पॉइंट इसको देखा इसको देखा तो अल्फा की वैल्यू कितनी निकल के आ रही है, तो अल्फा की वैल्यू निकल के आ रही है point three four, thirty four percent के आसपास क्या हो रहा है, थर्टी फोर परसेंट के आसपास डिसोसिएशन हो रहा है। यहाँ पे अल्फा वन के रिस्पेक्ट में निग्लेक्ट हो गया था, यहाँ निग्लेक्ट नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहां से यहां पहुंचने में पॉइंट वन मोलर से ये टेन की पावर माइनस फोर मोलर तक पहुंचने में क्या किया गया होगा, क्या किया गया होगा, हाँ ठीक है, क्या किया गया होगा, डाइल्यूशन किया गया होगा। कितने गुना डाइल्यूशन किया गया होगा, कितने गुना डाइल्यूशन किया गया होगा, हाँ, one thousand times, one thousand times, अगर एक लीटर रहा होगा, एक लीटर रहा होगा तो उसे एक हजार लीटर बना दिया गया होगा, है ना, वन थाउजेंड टाइम्स किया गया होगा। तो one thousand times dilution dilution करने से क्या होगा, अल्फा बढ़ा, बढ़ते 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 इतना बढ़ गया कि वन के रिस्पेक्ट में निग्लेक्ट होना बंद हो गया। मेरी बात समझ, I repeat I repeat, आपने डाइल्यूशन करते करते कंसंट्रेशन इतनी कम कर दी है, कम कर दी है, एक हजार गुना आपने डाइल्यूशन किया है, कॉन्सेंट्रेशन आपने कम किया, अल्फा बढ़ेगा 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 बढ़ेगा, बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया कि वन के रिस्पेक्ट में निग्लेक्ट होना बंद हो गया। तो फील आ गया पूरा कि अल्फा कब, अल्फा को कैसे निग्लेक्ट करना है, कैसे क्या करना है, ओस्टवाल्ड लॉ ऑफ डाइल्यूशन समझ में आ गया। तो इस तरीके से ओस्टवाल्ड लॉ ऑफ डाइल्यूशन काम करता है। ठीक है, हो जाएगा आप लोगों से, कर पाओगे, है ना। ठीक है, okay okay, just type S C R, super clear, है ना। H two C O three का, यस, आप जो H two C O three का डिसोसिएशन पूछ रहे हैं, ये पॉलीप्रोटिक एसिड है बेटा। थोड़ा मुझे टाइम दो, मैं पहुंचूंगा वहां पे ना, ठीक है, वहां पहुंचूंगा फिर मैं बताऊंगा। ये पॉलीप्रोटिक का है ना, पॉलीप्रोटिक का डिसोसिएशन है। ये कौन पूछना चाह रहा है, कौन है ये वे, हाँ क्या हुआ, मैं आपका नाम सॉरी, हेलो, हाँ
सर। हेलो सर, जो आपने सर वो टेन परसेंट अप्रोक्सीमेशन वाली बात बताई थी सर, वो थोड़ा कंफ्यूजन हो गई, उसे एक बार फिर बता दीजिए।
मैं ये कह रहा हूं कि तुमको क्या करना है, अल्फा तुम तुम जब भी ऐसा कुछ करोगे, कोई अप्रोक्सीमेशन करोगे ना, है ना, साइंस में, तो केवल आप दस परसेंट ही कर सकते हो अपने कैलकुलेशन में।
हाँ सर। हाँ सर।
तो यहाँ पे हमने वन के ये ये रिजल्ट कैसे बनता था, ये रिजल्ट इससे बनता था ना, जब आप इस अल्फा को निगलेक्ट कर देते थे वन के रिस्पेक्ट में, तब आप यहाँ पहुंचते थे।
हाँ सर।
तो वन के रिस्पेक्ट में आप ज़ीरो पॉइंट वन तक की वैल्यू को ही निगलेक्ट कर पाओगे।
हाँ सर।
वन के रिस्पेक्ट में अगर आप ज़ीरो पॉइंट वन को निगलेक्ट करोगे तो सौ के रिस्पेक्ट में कितना हो जाएगा, टेन परसेंट हो जाएगा ना। ये कह रहा था कि वन के रिस्पेक्ट में मैक्स टू मैक्स जो वैल्यू, मैक्सिमम जो वैल्यू निगलेक्ट की जा सकती है पॉइंट वन तक की जा सकती है।
हाँ सर। और
पॉइंट वन से बड़ी वैल्यू आई ना, यहाँ आया ना, ये पॉइंट वन से बड़ा वैल्यू आया ना पॉइंट फोर टू, तो अपन ने क्या कह दिया कि नहीं भाई परमिटेड नहीं, Not permitted.
हाँ सर।
और इस तरीके से फिर दोबारा सॉल्व किया था। आगे समझ में, ठीक है, अभी भी नहीं आया, हाँ अभी नहीं आया।
हम्म, हाँ सर, ओके सर।
वन के रिस्पेक्ट में, वन के आवाज में कॉन्फिडेंस नहीं है लगता, समझ में नहीं आया। हम्म अभी भी क्या क्या प्रॉब्लम है बताओ।
तो पॉइंट वन के रिस्पेक्ट में बेसिकली यही है करना है आपको, है ना, कि आपको तो सर एग्जैक्टली क्या ऑस्टवाल्ड लॉ यही डेफिनेशन में आ गया समझ में, ठीक है। अमित क्या पूछना चाह रहे हो? हम्म
हेलो सर।
हाँ
सर जैसे सर वन के रिस्पेक्ट में अगर जीरो पॉइंट वन से बड़ा है तो सर वो तो मतलब सॉल्व।
जोर से बोल, जोर से बोलो।
सर जीरो है ना, वन के रिस्पेक्ट में अगर जीरो पॉइंट वन से बड़ा है तो नेगलेक्ट कर देंगे, लेकिन सर ये डायरेक्ट तो मालूम पड़ेगा नहीं, सॉल्व करने के बाद मालूम पड़ेगा। तो सर इसमें डायरेक्ट कैसे मालूम कर सकते हैं? डायरेक्ट नहीं कर सकते हैं बाद में।
नहीं, डायरेक्ट थोड़ा सा जैसे जैसे तुम सॉल्व, जैसे जैसे क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना वैसे आइडिया लगता चला जाएगा तुमको। बहुत हल्का सा सॉल्व कर लिया करो, पता चल जाया करेगा। पूरा मत सॉल्व करो, एक छोटा सा अप्रोक्सीमेशन देख के कर लिया और उसके बाद पता चल जाएगा, है ना।
ठीक सर।
साइड में थोड़ा सॉल्व कर लिया, उससे सही रहता है ना। ये नहीं कि अपने को पूरा पूरा वैल्यू निकाल के लानी है, जस्ट पता कर लो कि यार इससे वन से पॉइंट वन से ज्यादा आ रही, पॉइंट वन से कम आ रही, बस इतना कर लो, ठीक है।
ओके ठीक।
हाँ बस ठीक है, डन। आगे करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करो, है ना। देखो अब ये चीज कैसे आएगा, देखो मैं आपको बताता हूँ। अब ये लॉजिक, ये एक्चुअली ये न्यूमेरिकल नहीं है, ये कंसेप्ट है। न्यूमेरिकल के थ्रू एक कंसेप्ट सिखाया है, ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है, है ना। अब ये कॉन्सेप्ट कैसे यूज होगा, देखो क्वेश्चन लिखो, लिखो question, find the volume of, लिखो question, find the volume of water added, find the volume of water added. Question है, क्वेश्चन है find the volume of water added, volume of water added in three hundred M L zero point one molar C H three C O O H solution in order to double the degree of dissociation. Given है K बरा of acetic acid one point eight into ten की पावर माइनस फाइव। नोट करो।
कितना आया आंसर? गुड, एक लोगों का आ गया, आविष्कार का आंसर सही है। अनन्या आंसर ठीक नहीं है। वाटर एडेड पूछा है, water added. So answer is nine hundred M L, और काफी लोगों का आंसर आ भी गया नौ सौ एम एल, वेरी गुड, है ना। कैसे करोगे? तो एक माइंड में एक डेटा फिट होना चाहिए था कि यार जो पॉइंट वन मोलर दिया था, ये वाला जो पॉइंट वन मोलर है, है ना, तो इसका अल्फा कितना आएगा। तो अपन को साइड में कैलकुलेट कर लेना चाहिए था पहले क्वेश्चन में कि यार इसका अल्फा जो आएगा ना वो के बाई सी से आएगा, और कितना आएगा one point eight into ten की पावर माइनस फाइव और सी की वैल्यू जीरो पॉइंट वन, तो ये आ जाएगा one point three four into ten की पावर माइनस टू।
है ना। मतलब ये ये जो अल्फा है, ये जो सोल्यूशन आपको दिया गया है, इसमें जो अल्फा निकल के आएगा वो वन के रिस्पेक्ट में निग्लेक्टेड है, ये आपको इंश्योर करना होगा, है ना, ये इंश्योर करना होगा। अब इसका दुगना करो, तो इसका अगर आप दुगना भी करते हैं, है ना, ठीक है, अगर आप इसको डबल भी करते हैं तो यहाँ पे अगर आप अल्फा टू देखते हैं तो वो दो अल्फा, ये अल्फा वन है, तो जब आप इसको डबल भी करके देख लो तो डबल करके देखोगे तो कितना हो जाएगा ये two six four eight into ten की पावर माइनस टू। दुगना भी करोगे तो भी निग्लेक्टेड है वन के, है ना, तब भी निग्लेक्टेड है, ये वैल्यू भी वन के रिस्पेक्ट में निग्लेक्टेड मानी जाएगी, मानी जाएगी। तो मतलब ये है कि पानी मिलाने से पहले और पानी मिलाने के बाद दोनों जगह ये फॉर्मूला वैलिड है, ये फॉर्मूला वैलिड है, समझ में आया? वाटर मिलाने से पहले और वाटर मिलाने के बाद दोनों जगह फॉर्मूला वैलिड है, ठीक है, आ रहा बात समझ में? तो सिंपल है कि अगर आपने को अल्फा डबल करना है तो कॉन्सेंट्रेशन क्या करना पड़ेगा, चार गुना कम कर दो, ये सी बाई फोर करो, सी बाई फोर करोगे तो फोर ऊपर आएगा और वो रूट के अंदर जो फोर होगा वो टू टू बन के बाहर आ जाएगा। तो सी को सी बाई फोर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, वॉल्यूम को चार गुना करना पड़ेगा। सी को सी बाई फोर करने के लिए वॉल्यूम को चार गुना करना पड़ेगा। C become C by four, ये होना चाहिए, कम होना चाहिए डाइल्यूशन के बाद। तो वॉल्यूम को जो है ना ये क्या करना पड़ेगा, फोर we करना पड़ेगा। और वॉल्यूम कितना था अपने पास, तीन सौ एम एल, इसका चार गुना बारह सौ एम एल, तो बारह सौ एम एल पानी, बारह सौ एम एल सोल्यूशन करना पड़ेगा, तो नौ सौ एम एल पानी मिला देना, ये डायरेक्ट सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। हाँ, अगर डबल करने पे परमिटेड नहीं होगा तो क्वेश्चन में समस्या आ जाएगी, तब क्वेश्चन काफी बड़ा हो जाएगा, तब सॉल्व करने में आपको दिक्कत आएगी, है ना। चलो वो भी काम कर लेंगे, वो भी बता देंगे, ठीक है। देखो तो अब इसको, ये तो मैंने ऑब्जेक्टिव सॉल्व करके बता दिया बिना पेन चलाए, है ना, विदाउट पेन चलाए सॉल्व करके बता दिया। अगर आपको पेन चलाना है तो कैसे चलाना है, क्या कहा उसने, आंसर अगर आपको बनाना है तो क्या होगा, उसने ये कहा कि जो अल्फा टू है वो पहले वाले का दुगना है। आप ये इस ये जो साइड में आपने कैलकुलेशन की है उससे आप ये समझ गए कि इस अल्फा टू की जगह पे लिखा जा सकता है, ये समझ गए आप ना। जब आप समझ जाए तभी लिखना, है ना। यहाँ पे क्या लिखा, यहाँ पे आपने क्या लिखा, के बाई सी वन लिखा, दोनों तरफ करो स्क्वायर, तो के बाई सी टू हो जाएगा, four times of K by C one हो जाएगा। ये के से के खत्म हो गया, तो आपका जो सी टू होगा वो क्या हो जाएगा, वो सी वन बाई फोर हो जाएगा।
हो जाएगा। क्या हमारी क्लास में सब लोग ये जानते हैं कि डाइल्यूशन करने पर आपने ये वाला फॉर्मूला लगाया होगा, एम वन we one बराबर एम टू we to, सुना है? ये डाइल्यूशन लॉ भी कहलाता है, सबने सुना है? M one M two V two dilution करने पे सबने सुन रखा है। तो यहाँ पे मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, सी वन we one बराबर सी टू we to लिख सकता हूँ। हम्म ठीक है। तो सी वन को सी वन रहने दो, we one को तीन सौ एम एल कर दो। सी टू हमारा कितना है, सी टू हमारा सी वन बाई फोर है, सी टू हमारा C one by four into V two कर लो, तो सी वन से सी वन कैंसिल हो जाएगा, तो ये बारह सौ एम एल हो जाएगा। तो फाइनल वॉल्यूम आपका बारह सौ एम एल आ गया। तो पानी कितना मिलाया आपने? हाँ, तीन सौ एम एल तो पहले से ही था। तो वाटर एडेड का जो आंसर आएगा, वाटर एडेड का जो आंसर आएगा वो नौ सौ एम एल आएगा। ठीक है, आ गया समझ में बात? हाँ ठीक है, just type S C R super clear है ना। ठीक है, सबको क्लियर है, कोई समस्या नहीं है, है ना। ठीक है, अब कोई स्टूडेंट कह रहा था कि सर अगर ये नहीं हुआ तब क्या करोगे? सर ने क्या पूछ रहे बोलो, एक मिनट रुकना, रुको रुको रुको, बोलना मत अभी।
Hello sir.
हाँ अब बोलो, अब बोलो।
सर जो ये फॉर्मूला डिराइव हुआ है C two equal C one by four, यहाँ पे सर कंसंट्रेशन को एन बाय we रख सकते हैं, एन तो सेम ही सी।
कॉन्सेंट्रेशन को, हाँ हाँ वो कर, हाँ हाँ एन बाई we करके वैसे कर लो, वॉल्यूम से कर लो, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। क्योंकि मुझे मुझे एम वन we one बराबर एम टू टू लगाना था,
हाँ ठीक है सर। हाँ हाँ हाँ।
तो फिर मैंने वहाँ पे C one V one C two V two चला गया, क्योंकि वहाँ पे मोलरिटी कंसंट्रेशन से ही जाना था, इसलिए मैं चला गया था वैसे। ठीक है, उससे कर लो, यहीं पे आ जाएगा।
अच्छा ठीक है सर।
जिसका सी टू बराबर सी वन बाई फोर आएगा ना, वो यहीं पे आंसर कर लेगा। हेलो सर, यही हो जाएगा।
हाँ हाँ यही डायरेक्ट हो जाएगा सर।
ठीक है, अब लेकिन अगर ऐसा हुआ कि मैं इसी क्वेश्चन को दूं, find the volume of water added in three hundred M L zero point one molar acidic solution in order to in order to get ten times the degree of dissociation, है ना, in order to get ten times the degree of uh, in order to get ten times initial degree of dissociation, है ना। ठीक है, ये कर देता हूँ। In order to get ten times the degree of dissociation of initial value, है ना, इनिशियल वैल्यू का दस गुना चाहिए। तो इनिशियल वैल्यू कितनी थी अपने पास?
ये थी, इसका दस गुना करो, है ना, इसका दस गुना करो, है ना, इसका दस गुना करो, तो इसका अगर आप टेन टाइम्स कर दोगे तो क्या होगा, है ना, इसका जब टेन टाइम्स करोगे, देखो आप, तो ये सब कैलकुलेशन आपको साइड में करनी पड़ेगी, है ना, न्यूमेरिकल को सॉल्व करने से पहले। तो जो अल्फा टू है वो कह रहा है टेन टाइम्स अल्फा वन करो, तो जब आप इसका one point three four into ten की पावर माइनस टू करोगे इंटू टेन करोगे, तो बच्चों ये जो वैल्यू आएगी वो आएगी zero point one three four. Alpha two की वैल्यू पॉइंट वन से बड़ी है, अल्फा टू की वैल्यू पॉइंट वन से बड़ी है, ठीक है, पॉइंट वन से बड़ी है। अब की बार सुनना मेरी बात, अब की बार आप जब ऐसा लिखोगे alpha two equal to ten alpha one, तो अल्फा टू की जगह पे ये नहीं लिख पाओगे। सुन लिया, सुन लिया, अल्फा टू की जगह पे ये नहीं लिख पाओगे। ये सुनो, बात समझ में आई सब लोगों को? हाँ, अब ऐसा नहीं कर पाओगे तो फिर कैसे करोगे, तो वो मैं बता देता हूँ आपको, है ना। तो ये तो नहीं लिख पाओगे अल्फा टू की जगह पे, तो कैसे होगा देखो, अल्फा वन की न्यूमेरिकल वैल्यू आपको पता है, अल्फा वन की आपको न्यूमेरिकल वैल्यू पता है, आप जानते हैं कि इसका आंसर कैसे बनेगा इस क्वेश्चन का। अल्फा टू जो होगा वो होगा टेन अल्फा वन, तो आप जो बाद वाला क्या होगा, K equal to C two into alpha two का होल स्क्वायर और वन माइनस अल्फा टू, ये ठीक है, इसमें कोई समस्या तो नहीं है। ये फॉर्मूला तो लगा सकता हूँ यार, इसमें तो कोई अप्रोक्सीमेशन नहीं है, ये सुनो, है ना, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इस के की जगह पे क्या लिखूंगा, one point eight into ten की power minus five, C two को सी टू रहने दूंगा, अल्फा टू की जगह पे लिखूंगा ten alpha one, one minus ten alpha one. Alpha one की वैल्यू है अपने पास, अल्फा वन की वैल्यू है, है ना। यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको करना है put alpha one and get C two. जब सी टू मिल जाए तो क्या करना, सी टू मिलने के बाद फिर से वही फॉर्मूला लगाना, कौन सा, सी वन we one बराबर सी टू we to, और क्या करना, कैलकुलेट करना we to. यही आपका आंसर है। काफी ज्यादा आएगा, काफी ज्यादा वैल्यू बड़ी आएगी, है ना, काफी ज्यादा वैल्यू बड़ी आती है, है ना। इवन आपको तीन सौ एम एल माइनस करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, है ना, ठीक है। तो ये हो गया। तो कॉन्सेप्चुअली आप स्ट्रांग हो गए हैं, इतने इतने नहीं, इस तरीके के न्यूमेरिकल अब आजकल नहीं आते हैं, लेकिन किसी ने पूछ दिया था तो मजबूरी थी बताने के लिए, इसलिए मैंने सॉल्व भी नहीं किया आपके सामने। टाइम बस मैंने कंसेप्ट बता दिया, मैं निकल रहा हूँ इसके आगे से, ठीक है। तो इसके आगे जो है ना वो काम हो जाएगा, ठीक है। अमित क्या कह रहे हो?
Hello sir.
हाँ
सर ये डाउट है सर पिछले में इसमें ये सर जो इनिशियल वैल्यू है वो सर अल्फा टू बराबर टेन अल्फा वन जैसे इसमें लिखा है, तो जो टेन टाइम्स अल्फा
हाँ यार बहुत बहुत हमिंग आवाज आ रही है आपके, सुनाई नहीं दे रहा। हाँ बोलो।
सर जो ten alpha one alpha one किसका है, वाटर का या फिर जो C S three C O H final है उसका है?
टेन की पावर
जो सर अल्फा वन लिखा है ना आपने, अल्फा वन, ये sir water
alpha one acetic acid का है बेटा, पहले वाले का
ठीक।
point one molar acetic acid का है, ठीक है। हाँ ये point one molar acetic acid का है, पहले वाले का है। और उसके बाद जब पानी मिला के दस गुना कर दोगे, है ना, उसी पॉइंट वन मोलर की में पानी मिला दोगे और उसकी उस इतना पानी मिलाना है कि उसकी अल्फा की वैल्यू दस गुना हो जाए, तो बाद में आप अल्फा टू की जगह पे आप वो नहीं कर पाओगे, है ना। मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा लॉजिक, मेरे ख्याल से मैं जो समझा रहा था। तो आज की क्लास में का जो मेजर डिस्कशन है वो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन पे था आज की क्लास का। मतलब अल्फा जो है ना वो समझना, डाइल्यूशन समझना, निग्लेक्ट करना, फॉर्मूला कैसे लगाना, ये एक बेसिक फील है। और ये जो फील जिसका अच्छा नहीं होता है उसे आयनिक समझ में नहीं आता, उसको आयनिक में हमेशा कुछ ना कुछ दिक्कत आती रहती है, वो स्ट्रगल करते हैं आयनिक में, क्योंकि आयनिक में बिना अप्रोक्सीमेशन के काम चलता नहीं है। और अप्रोक्सीमेशन जो है ना, ठीक है ठीक है, अप्रोक्सीमेशन जो है ना वो लोग अच्छे से समझते नहीं, टाइम तो लगता ही है देखो, है ना, समझाने में भी टाइम लगता है और है ना देना भी पड़ता है बच्चों को टाइम इतना, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरे ख्याल से। आप पहले, क्योंकि आप तो रिपीटर हो तो पहले ही पढ़े होगे, है ना, अब मेरे ख्याल से कॉन्फिडेंट हो गए होगे कि हाँ अब अल्फा आता है, है ना, ठीक है। चलो देखो क्या हो गया, तो डिफरेंस आपको पता चल रहा होगा। आगे बढ़ते हैं, है ना। तो ना अब हमारा एक छोटा सा काम और भी बचा है और वो है पानी को समझना, है ना। फिर चैप्टर थोड़ा सा और अच्छे से हो जाएगा आपका। वाटर के बारे में जानना, है ना, क्योंकि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बोला था कि इस टॉपिक में वाटर को इग्नोर नहीं किया जा सकता। We can not ignore the aqueous medium. सब कुछ जो हो रहा है वो एक्वस मीडियम में ही हो रहा है। तो नेक्स्ट हेडिंग आप लोग लिखोगे और वो है properties of water. Properties of water, है ना। प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर में सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मोलरिटी ऑफ वाटर की। हमारी क्लास में सब लोग जानते हैं मोलरिटी ऑफ वाटर कितनी होती है, कितनी होती है? अगर सब लोग जानते हैं तो मैं नहीं लिखूंगा, है ना। मोलरिटी ऑफ वाटर के लिए क्या जरूरत पड़ेगी? डेंसिटी ऑफ वाटर की जरूरत पड़ती है कितनी? One gram per M L, सुनना, जब भी किसी सॉल्वेंट की सिंगल कंपोनेंट की सिंगल कंपोनेंट की मोलरिटी की आपको कैलकुलेशन करनी है तो डेंसिटी चाहिए होगी, है ना। ये डेंसिटी क्या बताती है कि भाई एक एम एल एक एम एल वॉल्यूम में एक ग्राम पानी होगा, ठीक है, एक ग्राम एच टू होगा। तो ये कहते हैं कि एक एम एल पानी में एक डिवाइड बाई अठारह मोल पानी होगा। तो फिर ये कहते हैं एक हज़ार एम एल में कितना होगा। तो किसी भी सब्सटेंस के एक हज़ार एम एल वॉल्यूम में जितने मोल होते हैं वही उसकी मोलरिटी होती है। तो ये बन जाता है एक हज़ार डिवाइड बाई अठारह मोल। तो वन थाउजेंड एम एल में प्रेजेंट मोलों की संख्या क्या कहलाती है, मोलरिटी कहलाती है। तो जो एच टू ओ की कॉन्सेंट्रेशन आती है, मोलरिटी आती है, वो एक हज़ार बटे अठारह आती है, यानी कि fifty five point five five mole per litre. तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन होती है, है ना, काफ़ी ज़्यादा। इसीलिए हम लोग इसको क्या मानते हैं, इसीलिए इस टॉपिक में इसको क्या माना जाता है, कांस्टेंट माना जाता है, है ना। क्या मतलब है कांस्टेंट मानने का? कांस्टेंट मानने का जो मतलब है वो ये है कि अगर आपसे C H three C double O H plus H two O ऐसे लिखा मिला, C H three C double O minus ion और H three O positive ion ऐसे लिखा हुआ मिला, तो जब आप के ए लिखोगे तो के ए क्या होगा, C H three C double O minus ion concentration, H three O positive ion concentration और C H three C double O H concentration. Water concentration यहाँ आएगी नहीं, वाटर कॉन्सेंट्रेशन इसको कांस्टेंट ही माना जाएगा। जब वाटर कैसे काम कर रहा होगा, एज ए सॉल्वेंट काम कर रहा होगा, तो वो नहीं अपीयर होगा, ठीक है, वो अपीयर नहीं होगा यहाँ पे। बात समझ में आ रही है? कभी कभी लोग इसको नहीं लिखते हैं, वाटर को नहीं लिखते हैं, कभी कभी लोग डायरेक्टली लिख देते हैं C H three C double O H aqueous, और ऐसे लिख देते हैं C H three C double O minus ion aqueous और एच प्लस आयन एक्वस। मैंने ऐसे लिखते भी देखा है लोगों को। ये दोनों रिएक्शन में केमिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई डिफरेंस नहीं है, बस प्रेजेंट करने का तरीका है इसमें और इसमें कोई डिफरेंस नहीं है, तरीका अलग है। यहाँ पे जो हाइड्रोनियम आयन कॉन्सेंट्रेशन होगी वो एच प्लस आयन कॉन्सेंट्रेशन के बराबर होगी। जो हाइड्रोनियम आयन पानी में उतने ही बनते हैं जितने एच प्लस आयन बनते हैं पानी में। क्या आप इस बात से एग्री करते हो कि वाटर में एच प्लस आयन नहीं होता है? क्या आप इस बात से एग्री करते हो कि वाटर में एच प्लस आयन नहीं होता है? क्योंकि मैं जब भी लोगों से पूछता हूँ तो लोग यही बताते हैं कि पानी में H plus ion O H ion होता है। कभी कभी मैं भी बोल जाता हूँ, लेकिन रियलिटी ये है कि वाटर में एच प्लस आयन होता नहीं है। क्यों? क्योंकि वाटर को जो H plus ion है ना, उसके ऊपर जो प्लस चार्ज है वो बहुत बड़ा प्लस चार्ज है, छोटे से एटम के ऊपर प्लस चार्ज है। वाटर उसे प्रोटोनेट कर देते हैं। वाटर से क्या होता है, पानी के पार्टिकल क्या हो जाते हैं, हाइड्रेट कर देते हैं उसको, और वो क्या बना देते हैं, हाइड्रोनियम आयन बना देते हैं उसको।
ठीक है। हाँ, H plus ion exist as a hydronium ion. Water का सही रिप्रेजेंटेशन अगर हम देखें तो एच टू ओ का हम H plus ion O H ion जरूर लिखते हैं, बट रियलिटी ये है कि इसकी जगह हमें क्या लिखना चाहिए, इसकी जगह हमें क्या लिखना चाहिए बोलो, H three O positive ion और O H ion लिखना चाहिए। तो हमारी क्लास में सभी लोग इस बात से एग्री करते हैं कि H three O positive ion की जो कॉन्सेंट्रेशन होगी वो H plus ion concentration के बराबर होगी किसी भी सोल्यूशन में, ठीक है। तो ये कुछ एक डिस्कशन हो गया मोलरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये नोट कर लो, हटाते हैं इसके आगे बढ़ेंगे, है ना। नोट करो जो भी नोट करना हो आपको इसमें से। हम्म सन्नी क्या हुआ?
Hello sir.
हम्म
Sir जो प्योर वाटर होता है उसके अंदर H plus और O H minus ions present होते हैं या सिर्फ H two O molecule present होता है?
Pure water,
Sir pure water में आयंस प्रेजेंट होते हैं?
हाँ बिल्कुल होगा, क्या दिक्कत है। डिस्टिल्ड वाटर जो होता है उसकी कंडक्टिविटी ऑलमोस्ट जीरो कर दी जाती है, डबल डिस्टिल्ड उसकी नहीं होगी, वैसे तो होगा, है ना।
आयनाइज करने के लिए सर कोई सॉल्ट तो प्रेजेंट होना चाहिए ना उसमें।
वाटर के वाटर को खुद आयनाइज करने के लिए
सर वाटर खुद आयनाइज क्यों होगा?
वाटर का नहीं, एक्चुअली दुनिया में जितने भी सॉल्वेंट हैं वो सारे आयनाइज होते हैं, अकेला पानी की बात नहीं है। दुनिया में जितने भी प्योर सॉल्वेंट हैं वो सेल्फ आयनाइज होते ही होते हैं।
कोई एक्सटर्नल एनर्जी देने की कोई नीड नहीं होती सर।
नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है। वो दुनिया में जो भी, जैसे ब्रोमीन सॉल्वेंट अभी लिखा मैंने,
ओके सर। हाँ हाँ,
तो ब्रोमीन लिक्विड भी जो है ना वो भी सेल्फ आयनाइज होकर ब्रोमीन थ्री प्लस और ब्रोमीन थ्री Minus बनाता है।
ब्रोमीन थ्री माइनस।
ऐसे मरकरी लिक्विड है वो भी सेल्फ आयनाइज होगा थोड़ा बहुत। दुनिया का जैसे अमोनिया है ना, अमोनिया गैस को आप कंडेंस कर लो बिना पानी के, पानी मत मिलाना, कंडेंस कर लो, अमोनिया एज ए लिक्विड जो होगा वो भी सेल्फ आयनाइज होगा।
हाँ ठीक है।
दुनिया का हर एक लिक्विड सेल्फ आयनाइज होता है।
ओके सर।
तो वाटर में जो H plus ion O H ion आपको दिखते हैं, हाइड्रोनियम आयन दिखते हैं, वो क्या होगा, वो सेल्फ आयनाइजेशन की वजह से होता है। वो है मतलब वो है मतलब वो पानी में, पानी की वो अपनी नेटिव प्रॉपर्टी है, जन्मजात। जब पानी बना था ना तभी ऐसा हुआ, तो वो ऐसे ही चल रहा है, ठीक है।
ठीक है सर।
तो यहाँ पर मोलरिटी ऑफ वाटर हो गया, और उसके बाद हम लोग बात करते हैं, अभी अभी बताएंगे इसके बारे में थोड़ा सा, self ionization constant of water भी यहाँ डिस्कस होगा तो आपको और क्लियर हो जाएगा सन्नी। ना हम लोग बात करते हैं इसमें आयनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर की। Ionic product of water, इसको हम लोग के डब्ल्यू से लिखते हैं ना, आयनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर, क्योंकि वाटर जैसा अभी डिस्कस हुआ क्लास में कि वाटर सेल्फ आयनाइज होता है। फिलहाल मैं आपको हाइड्रोनियम आयन तो नहीं लिख रहा हूँ, मैं यही लिखूंगा, वाटर ये सेल्फ आयनाइज होता है, ठीक है। तो जो के डब्ल्यू जो डिफाइन है वो आयनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर, मतलब सॉल्वेंट के जो कैटायन और एनायन है उनके आयंस का मल्टीप्लिकेशन जो होता है वो के डब्ल्यू कहलाता है। और ये जो है ना ये वैलिड एट ऑल टेम्परेचर, ये तो वैलिड एट ऑल टेम्परेचर, ये सभी टेम्परेचर पे वैलिड है। ये रिजल्ट जो है ना के डब्ल्यू बराबर, ये सब जगह वैलिड है। लेकिन देखा जाता है कि पानी में पानी में अगर पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर पचपन पॉइंट पाँच पाँच मोल पर लीटर कॉन्सेंट्रेशन पर वाटर पार्टिकल जो है ना वो टेन की power minus seven molar ionize हो जाते हैं। ये मिलता है पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर पचपन पॉइंट पाँच पाँच मोलर कॉन्सेंट्रेशन पर H plus ion ten की पावर माइनस सेवन बनता है और O H ion ten की पावर माइनस सेवन बनता है। मतलब ये कहा जाता है पानी में एक करोड़ में से दस की पावर सात अगर देखोगे तो कितना बन जाएगा, टेन करोड़ बन एक करोड़ बन जाएगा। वाटर के एक करोड़ वाटर पार्टिकल में से एक वाटर पार्टिकल आयनाइज हो जाता है। आउट ऑफ टेन की power seven one is ionized, so one upon ten की पावर सेवन हो जाता है, सो टेन की पावर माइनस सेवन हो जाता है। तो वाटर के एक करोड़ में से एक करोड़ वाटर पार्टिकल में से एक वाटर पार्टिकल जो है ना वो आयनाइज होता है, मतलब काफी कम होता है बट होता है। और ये सिचुएशन कहाँ दिखाई देती है, ट्वेंटी फाइव पे दिखाई देती है। तो अगर यहाँ पे ये कहा जाए, अगर कोई स्टूडेंट यहाँ पे टेन की पावर माइनस सेवन टेन की पावर माइनस सेवन पुट कर देता है, तो टेन की power minus seven into ten की पावर माइनस सेवन पुट करके ये टेन की पावर माइनस फोर्टीन ला देता है। तो के डब्ल्यू जो वैल्यू आएगी टेन की पावर माइनस फोर्टीन वो कब होगी, at twenty five degree Celsius only. तो आप अपने क्वेश्चन में कंफर्म कर लीजिएगा कि ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस है या नहीं है। अगर है तभी के डब्ल्यू की न्यूमेरिकल वैल्यू टेन की पावर माइनस फोर्टीन लिखी जाएगी। अगर twenty five degree Celsius temperature नहीं है तो के डब्ल्यू की न्यूमेरिकल वैल्यू ये नहीं लिखी जाएगी, है ना, ये नहीं लिखी जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो टेन के माइनस फोर्टीन जो है ना वो ये बन जाएगा। ये जो है ना इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन ये तो हमेशा वैलिड है, है ना, कभी भी करो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपने देखा कि के डब्ल्यू की वैल्यू वगैरह जो है ना वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है। अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो अगर हम टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो आपको क्या लगता है कि ये इक्विलिब्रियम कहाँ जाएगा, वाटर का आयनाइजेशन क्या होगा, है ना। टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ाने पर वाटर का आयनाइजेशन क्या होगा, इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा पानी को गर्म करने पर?
इंक्रीज हो जाएगा, है ना, पानी को गर्म करने पे इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो व्हाट ये क्या होगा, तो अल्फा जो होगा एच टू ओ का वो बढ़ेगा, अल्फा मतलब डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, अल्फा जो होगा वाटर का बढ़ेगा, अल्फा बढ़ेगा तो H plus ion O H ion की कॉन्सेंट्रेशन भी बढ़ेगी, है ना, ये इक्विलिब्रियम ही होता है, है ना, इसकी कॉन्सेंट्रेशन भी बढ़ेंगी। तो के डब्ल्यू का वैल्यू क्या होगा बोलो, के डब्ल्यू का वैल्यू क्या होगा, हाँ के डब्ल्यू क्या होगा, बढ़ेगा, है ना, के डब्ल्यू भी क्या हो जाएगा, वो इंक्रीज कर जाएगा। तो पानी गर्म करने पर क्या होगा, पानी को अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो के डब्ल्यू क्या होगा, बढ़ेगा। और अगर टेम्परेचर कम करोगे, पच्चीस से टेम्परेचर कम करोगे तो alpha of H two O क्या होगा, कम होगा, और के डब्ल्यू क्या हो जाएगा बोलो, वो घट जाएगा, के डब्ल्यू जो है ना वो घट जाएगा, ठीक है। तो पानी को गर्म करने पर पानी एसिडिक हो जाता है, बेसिक हो जाता है, क्या बढ़ जाता है पानी में, H plus ion बढ़ जाते हैं, O H ion बढ़ जाते हैं, दोनों बढ़ जाते हैं। हाँ, पानी को गर्म करने पे पानी कैसा रहता है, हम्म हाँ, तो पानी को गर्म करने पे पानी गर्म ही होता है, ठीक है। पानी को पानी को गर्म करने पे पानी गर्म ही होता है, ना तो एसिडिक होता है ना ही बेसिक होता है, है ना। क्यों? क्योंकि दोनों H plus ion O H ion बराबर प्रोपोर्शन में क्या होते हैं, बढ़ते हैं, है ना, बराबर प्रोपोर्शन में बढ़ते हैं, है ना, ठीक है। तो गर्म करने से H plus ion O H ion दोनों बढ़ते हैं, ध्यान रखिएगा, साथ में बढ़ेंगे, बराबर ही बढ़ते हैं, या तो बराबर बढ़ेंगे बराबर घटेंगे, दोनों होगा। लेकिन ध्यान देना कि जो एसिडिक और बेसिक सोल्यूशन होते हैं उनमें ऐसा नहीं होता है, है ना, बाद में बताऊंगा, ठीक है, ठीक है, बाद में बताऊंगा। एज जैसे आपने एच सी एल सॉल्यूशन को हीट किया, एच सी एल सॉल्यूशन को हीट किया, तो चीजें बदल जाती हैं, थोड़ा सा चेंज होगा, बताएंगे इसके बारे में, है ना, ठीक है, ओके। Now इसमें हो गया, कंप्लीट हो गया ये वाला, ओके। Now तो H plus ion O H ion concentration की बात हो गई, तो ये के डब्ल्यू के बारे में बात हो गया है ना। यहीं पर आपको वो भी पता होगा पी के, अगर मैं इसका नेगेटिव लॉग ले लूं तो इसका नेगेटिव लॉग लूंगा तो क्या आएगा, negative log of K W equal to होगा negative log of H plus ion concentration, negative log of O H ion concentration. तो ये सबको पता होगा, आप तो थर्टीन के स्टूडेंट हो, तो पी के डब्ल्यू होगा, ये पी एच हो जाएगा, ये पी एच हो जाएगा, ठीक है। तो ये कब होगा, ये वैलिड है at all temperature, valid at all temperature, ये सभी टेम्परेचर पे वैलिड है। लेकिन अगर किसी ने कहा कि P H plus P O H equal to sir fourteen है, है ना, मतलब उसने पी के डब्ल्यू को क्या रख दिया, यहाँ पे के डब्ल्यू कितना था, के डब्ल्यू था टेन की पावर माइनस फोर्टीन, तो यहाँ पे क्या होगा, पी के डब्ल्यू कितना हो जाएगा बोलो, फोर्टीन हो जाएगा। तो ये जो वैलिड है इक्वेशन कब वैलिड है, at only twenty five degree Celsius पे, ठीक है।
ठीक है, हो गया, कंप्लीट हो गया। ओके, सो now अब हम लोग एक बस एक छोटा सा पॉइंट और कर लो, फिर आप लोग चले जाना, है ना। ठीक है, खत्म कर देंगे। क्लास दस मिनट लेट शुरू हुई थी, ये नोट हो गया आपका, है ना, ये लेट हो गया, ये हो गया पूरा। ठीक है, नेक्स्ट हेडिंग लिखोगे आप लोग, और वो है वो है equilibrium constant of water, equilibrium constant of या आयनाइजेशन कांस्टेंट ऑफ वाटर लिखो, आयनाइजेशन कांस्टेंट ऑफ वाटर। ये क्या है? क्योंकि वाटर जब आयनाइज होता है तो water H plus ion concentration और O H ion concentration दोनों देता है, इसीलिए वाटर के लिए के भी डिफाइंड है और वाटर के लिए के बी भी डिफाइंड है, है ना, दोनों डिफाइंड है। और वो कैसे होंगे? वो होंगे H plus ion concentration O H ion concentration upon H two O concentration. तो ये तो आपका हमेशा वैलिड है, कभी भी लिखो कोई समस्या नहीं है, ये तो हमेशा वैलिड है। लेकिन अगर आपने कहा कि पच्चीस डिग्री सेल्सियस ले लो टेम्परेचर, अगर आपने पच्चीस डिग्री सेल्सियस मेंशन कर दिया, ये तो क्या होगा, ये तो क्या होगा, ये तो वैलिड है एट ऑल टेम्परेचर। आपने कहा कि यार पच्चीस डिग्री सेल्सियस ले लो सर, तो फिर क्या होगा, K of H two O, K B of H two O, ये जो है ना H plus ion O H ion का मल्टीप्लिकेशन, ये बेसिकली के डब्ल्यू है, ध्यान देना, और ये है एच टू ओ की कॉन्सेंट्रेशन। और पच्चीस डिग्री सेल्सियस पे इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, टेन की पावर माइनस फोर्टीन, और ये कितना होता है, ये होता है fifty five point five five. Put कर दो तो ये हो जाएगा टेन की पावर माइनस फोर्टीन, इसको लिख दो एक हज़ार बटे अठारह, ये हो जाएगा एटीन इंटू टेन की पावर माइनस सेवनटीन, ये हो जाएगा one point eight into ten की पावर माइनस सिक्सटीन। ठीक है, तो इस तरीके से जो है ना ये वैल्यू जो है ना, के वैल्यू जो है ना पानी की, ये इस तरीके से निकल के आती है। वाटर का जो आयनाइजेशन कांस्टेंट होता है वो इतना होता है, वाटर का जो के डब्ल्यू होता है वो टेन के पावर माइनस फोर्टीन होता है। के डब्ल्यू और आयनाइजेशन कांस्टेंट दो अलग अलग चीजें हैं, है ना, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। अभी आप इतना ही लिख दो, और इसका जो पीके लिखना चाहोगे वो क्या आएगा देख लो। पानी का पीके भी याद रखिएगा, वाटर का के याद रखना है, वाटर का पीके भी याद रखना है। P K of H two O क्या होगा, P K B of H two O क्या होगा, वो होता है फिफ्टीन पॉइंट वो सेवन फोर आता है, ये आ जाएगा। इसका नेगेटिव लॉग लेना, फिफ्टीन पॉइंट सेवन फोर आ जाएगा। ठीक है, चलो भाई आज के लिए इतना ही रखते हैं, है ना, यहाँ से नेक्स्ट क्लास में पढ़ा देगा।
हाँ ये वैल्यू पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर ही है, है ना, पच्चीस पर ही है ये वैल्यू जो अभी कैलकुलेट करके लाए हैं वो पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर ही है, क्योंकि अपन ने टेन की power minus fourteen value use की है के डब्ल्यू की, है ना, कैलकुलेट करने के लिए। हाँ क्लास अपलोड हो जाएगा सिक्स ओ क्लॉक पे आपको मिल जाएगा क्लास, ठीक है, ये वाला सिक्स ओ क्लॉक या फोर ओ क्लॉक पे दे दूंगा, है ना, मिल जाएगा ना प्रीमियर। होमवर्क अभी नहीं है यार, अभी तो क्या कुछ पढ़ा ही कहाँ पाया हूँ, ज़्यादा कुछ है ही नहीं अभी तो। अल्फा अल्फा क्वेश्चन सॉल्व कर लो, और क्या सेक्शन ए सेक्शन बी वाले सॉल्व कर लो, alpha degree of dissociation acid base वाले जो क्वेश्चन है उनको सॉल्व कर लो, ठीक है, उनको सॉल्व कर लो, हो जाएंगे सॉल्व कर लेना, ठीक है। ठीक है भाई, अब कोई डाउट आउट हो तो पूछ लो किसी का, है ना। हाँ सीट में ही देखना, सीट में जो एसिड बेस वाला सेक्शन है ना और डिग्री ऑफ डिसोसिएशन वाला सेक्शन है, वो अटेम्प्ट कर लो, वो हो जाएगा आपसे, ठीक है, वो अटेम्प्ट करो वो हो जाएगा, है ना।